हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल मावल एक्स्प्रेंग तो इस वीडियो में मैं रिप्लेस्मेंट कॉंट्रेक्ट मांगा का नेक्स पार्ट एक्स्प्रेंग करने जा रही है तो हम चैप्टर की स्टार्टिंग में देखते हैं जो पेशू है वह मतलब चाइना वापस जाता है और जो होता है शो जी चिन वह मतलब वहां पर बैंक्योड हाल में होता है क्योंकि उसके लिए बैंक्योड हाल अरेंज किया होता है अभी हम देखते हैं जो पेशू है वह सी जो जो से हाथ मिलाता है और जो फील करता है कि जो होता है हमारा पेशू उसके हाथ काप और फिर वो सोचता है कि इसने अभी अभी मुझे टच किया, और तब ही जो होता है पेशु, वो अपने हाथों को वापस ले लेता है, और उसके एक्स्प्रेशन थोड़े जैंडल होते हैं, तब ही हम देखते हैं, जो व शुचेशन है, वो अपने मन में सोचता है, जब तक जो गू हाना मुझे इस एक्ट को एंट करने के लिए नहीं बोलता तब तक मुझे अपनी एक्टिंग को जारी रखनी होगी तब ही वो मिस्टर गू को बुलाने लगता है तब ही फिर वो सोच रहा है कि मेरी कंपनी को अभी भी मनी की जरूरत है तो मुझे यहां पर और करता है और उससे बोलता है कि मैं थोड़े से डॉक्यूमेंट अपनी कंपनी में भूलाया हूं तो तुम्हें अभी जाकर उसे लेकर आना पड़ेगा तो जो होता है शोजिचिन वो उसे मतलब मना करने के कोशिश करता है तब ही गुहान उसे आखे दिखाता है तो फिर शो करता है कि मैं आज का जो पूरा एक्ट करते हुए थक चुका हूं अभी मैं वापस घर जाओंगा और घर जाके अपनी फेवरेट क्राइफिश खाऊंगा और वह काफी तक खुश होता है तब हम देखते हैं वहां पर जो होता है पेशू वह बोलता है कि वेट पर गुहान अच्छा मेरी वेलकम बेंक्वट है मैं नहीं चाहता कि सभी लोग को यहां से जल्दी चाहें और सभी लोग फ्रेंड़ली अक्ट करें और तभी पेशू बोलता है अब रदर हां से कि प्रतर हां क्या ठीक हैं तो फिर गुहान मान जाता है और फिर जो गुहान आना वह उसे फील कर पा रहा हूं तभी गुहान गोलता है शूजिशन के कि तुम्हें अभी डॉक्मेंट्स को लेकर आने की जरूरत नहीं है तुम बस यहां पर ही रुको और फिर वो सभी लोग उसे बोलता है कि तुम सभी लोग को यहां से जल्दी जाने की बिल्कुर भी जरूरत कि अभी सब्सक्ता नहीं उसे उसाहरस नहीं कर लता है कि तुम क्रेंस जाने ओंसे खैप सारी तरफ का देंस का आव're कि मुझे यहां पर रखना चालता है क्या यहां पर शूअप करना फिंशाना करना है इतनी सारे लोगों के वीच में तब इम जो शूजी चिन है वो हुने थैंक्स करता है और जो गुहान है वो उसे एटिटूट से बोलता है कि तुम अभी बैंकिट में जाओ और मुझे अम्बैरस मत करना तभी हम देखते हैं जो शूजी चिन है वो देख रहा होता है गुहान को और जो होता है पीशू वो उसकी सारी नजर होती है Shui Chi Chin पर एंड हम देखते हैं Shui Chi Chin वहां पर Mr Gunaan को मतलब by बोलता है और वहां से जाने लगता है तभी जो Shui Chi Chin न वहां वो अध़ी कोंचे चुछते से गोहरा होता है कि गोहरा कि गोहन कि तुम अभी वी वैसी ब्रदरहानों जो मुझसे तुमने मुझसे बादा किया था किया तुम्हें याद है और फिर वो उसे बोलता है कि तुम्हारा दिल क्या भी चेंज हो चुका है जो होता है गुहाना वो सोच रही है कि क्या शुशु मेरी फिलिंस को कांफर्म कर रहा है तबज गुहान उसे बोलते हैं कि या ऐभी में पहले की तरह सेम ही हुँ और मैं तुमारा इतने सालों से इंतजार कर रहा हूं मैंने अपनी साज़ में किसी को भी नहीं रखा कि इतनी बड़ी कंपनी है और अप्डॉर्ड में काफे ज़दा सैटलमेंट किया है तो अपने जल्दी से चाइना आने का क्यों सोचा तो पेशो उसे बताता है कि मेरे फादर कंपनी को बहुत अच्छे से हैंडल कर रहे हैं मैं बस इस जगह को मैस कर रहा था इसलिए मैं वह पर वापस आ रहा है तब ही जो होता है गुहान वह से फूश्चा है कि तुमने क्या को जगह डिसाइड की यहां पर रहने के लिए तो फिर पेशो उसे बोलता है कि हाँ अभी मैं टैम्परेरी अपने जो फैमली पी फैमली का विला है वहां पर रहने वाला हूं तब ही अभी मुझे लगा जैसे कि आप अपने जो असिस्टेंट है उसे बहुत ही जादा ध्यान से देख रहे थे तुम उस पर बहुत ही ज़दा अपनी अटेंशन दे रहे थे तो उसकी बास उनके गुहान के एक्सप्रेशन थोड़े चेंज हो जाते है और उसे बोलता है कि मेर बॉसरी दरह देखते हैं मैंक्यूर हॉल का सीन जहांपर जो जीचेंट है वह अराम से अपनी की को इनजॉई कर रहा होता है और तबी उसे अपने जो जाड़के से बोलता है कि तुम कहां पर हो तो फिर वह लड़का उसे बोलता है कि मैं बेंकूर हॉल में आ चुका हुआ और यह है वो लड़का जिसे वो बात कर रहा होता है इसका नाम है शूजवान तो यह मतलब एक कंपनी है उसका डारेक्टर है वाइस डारेक्टर है और इसी से वो बाते कर रहा होता है तो यहां पर हमें एक बात कंफर्म हो जाती है जो मतलब होता है शूजशिन वो कोई पास में चल रही होती है और उसे पैसे की जरूरत होती है तभी हम देखते हैं जो शुचिछन है अभी उससे और ज्यादा बाते करता है और जो होता है शुच्वान वो से बोलता है कि आपको अभी अपना ख्यार रखना है मुझे जो पीशू है वो ज्यादा अच्छा नहीं कहीं वो आपको कोई प्रॉब्लम ना क्रियेट करें आपके लिए तभी शुचिछन को हम देखते हैं जो कि अपना केक को खा रहा होता है और वो सोच्टा है कि आज मैं जल्दी घर वापस नहीं चापाऊंगा और नहीं मैं अपना फेवरेट खाना का पाऊंगा मुझे ये मेरी पिचर्स ले रहा है और फिर वो सोच्टा है कि किसकी पिचर ले रहा है अपने लव राइवल की या फिर अपनी सब्टिटूट की ये कौन सा ओप्रेशन है और फिर वो सोच्टा है कि अभी मैं इतने अगली तरिके से खा रहा था और मेरी फोटो भी अच्छी नहीं मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तभी वो मतलब नोटिस करता है कि उसकी कपलों पे थोड़ा सा गिर जाता है खाना और फिर वो सोचता है कि मुझे अभी रेस्टरूम जाने की ज़रूरत है और वो वहां से जाने लगता है तभी जे बात मुझे पे शू है वो भी नोटिस करता है और वो गुहान से बोलता है कि ब्रदर हान मुझे भी रेस्टरूम जाना है तो फिर आप यहां गैस्ट को देखिया मेरे लिए तो फिर जो गुहान है वो से बोलता है कि हाँ अपकॉर्स और जो होता है मतलब शू जीचिन वो रेस्टरूम में होता है और तभी हम देखते हैं वहाँ पर रेस्टरूम का दरवादा खुलता है और वहाँ पर पेशो अंदर आता है और वो मतलब शू जीचिन को देखता है और उसे बोलता है कि शू शू और फिर उसे बोलते हैं कि फाइनली मैं तुमारे साथ अकेले में वक्त बता रहा हूं और फिर वो उसे देख रहा होता है तो इसके साथ हमारा यह वाला चैप्टर है वो तो नेक्स चैप्टर में कर आँगी आप लोगे के लिए तो अमीद है आपको यह अच्छी लग रही होगी और इसका जो प्लॉट विस्ट है वो आपको कल पता चलेगा मैं अभी उसे नहीं मतलब आप सभी की सामने लिकर आँगी और वैसे आप लोग मुझे बताईए पेशो को देखकर आपको क्या लगता है कि क्या यह सच में मतलब बॉटम हो सकता है और फिर वो आपको क्या लगता क्या यह सच में गुहान को पसंद करता है आप लोग को मैंने हिंट तो दे दिया है बाकि आप लोग खुद की इमाजिनेशन लगाईए और मुझे कॉम्बन में चाके बताईएगा बाई